हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने channel Neelam home and kitchen में। आज मैं बनाने जा रही हूँ वेज तवा पुलाव। इसे तो मार्केट जैसा मैं बना रही हूँ। मार्केट में तो इसे तवे पे बनाया जाता है, पर हमारे पास उतना बड़ा तवा नहीं है, इसीलिए हमने नॉन स्टिक पैन में बनाया है। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए फिर रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो वेज तवा पुलाव बनाने के लिए मैं यहाँ पे चावल ले रही हूँ एक गिलास। ये मैंने लंबे साइज़ के चावल लिए हैं, आप छोटे चावल से भी इसे बना सकते हैं। तो इसे अच्छे से दो तीन पानी से वॉश कर लेना है। तो इसे इस तरह अच्छे से वॉश कर लें और फिर मैं इसे कुकर में डाल रही हूँ, क्योंकि इसे मैं कुकर में पका रही हूँ। आप इसे किसी भी नॉर्मल पतीले में भी पता पका सकते हैं। तो फिर इसे मैं ऐड कर रही हूँ पानी। तो मैंने यहाँ पे जितना चावल लिया था उसका डेढ़ गुना पानी डाल रही हूँ। तो मैंने ये एक गिलास डाला। फिर मैं यहाँ पे आधा गिलास से थोड़ा ज़्यादा डाल रही हूँ, मतलब पौने दो गिलास पानी डाल रही हूँ। इससे हमारा चावल परफेक्ट बनेगा। तो फिर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ आधा छोटा चम्मच नमक, एक नींबू का रस और एक चम्मच ऑयल। इससे हमारे चावल चिपकेंगे नहीं, चावल बिल्कुल खिले खिले बनेंगे। फिर कुकर का ढक्कन बंद करके मैं इसे हाई फ्लेम पर एक सीटी लगा दे रही हूँ। एक सीटी में हमारा चावल बहुत ही अच्छे से बन जाएगा। तो एक सीटी लगा देने के बाद देखिए कुकर का गैस खुद से रिलीज हो गया है। अब मैं चावल को चेक कर ले रही हूँ। तो चावल हमारा बहुत ही अच्छे से बना है, देखिए। अब मैं इसे और थोड़ा सा फ्रेश हो जाने के लिए इसे मैं एक ट्रे में निकाल कर थोड़ा सा मैं इसमें पंखे का हवा लगा दूँगी, क्योंकि हमें पुलाव बनाना है तो उसके लिए बहुत ही अच्छा खिला खिला चावल चाहिए हमें। तो बस इस तरह इसे ट्रे में निकाल दें और इसे अच्छे से फैला करके और थोड़ा सा इसे पंखे के नीचे रख दें तो ये चावल बिल्कुल अलग अलग हो जाएगा। तो जब तक चावल सेट हो रहा है तब तक हम यहाँ पे अपने मसाला तैयार कर ले रहे हैं। तो मैं यहाँ पे एक पैन में डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच ऑयल। आप घी या बटर का भी यूज कर सकते हैं। फिर मैं इसमें डाल रही हूँ हरी मिर्च, इसे थोड़ा सा फ्राई कर लें। फिर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज यहाँ पे ऑप्शनल है, आप अगर प्याज नहीं खाते हैं तो प्याज और लहसुन को आप यहाँ पे स्किप कर सकते हैं। फिर मैं इसमें ऐड कर आलू। आलू यहाँ पे मैंने कच्चा लिया हुआ है, इसीलिए मैं इसे प्याज के साथ ही ऐड कर दे रही हूँ ताकि ये अच्छे से फ्राई हो जाए। तो बस इसे हल्का सा इस तरह भून लें। फिर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट, इसे भी अच्छे से मिला दें। और साथ में ही मैं यहाँ पे ऐड करूँगी एक छोटा चम्मच नमक, ताकि हमारा आलू अच्छे से पक जाए। इन सब चीज़ों को अच्छे से मिलाकर इसे कवर करके मैं दो मिनट पका ले रही हूँ ताकि हमारा आलू अच्छे से पक जाए। दो मिनट बाद मैं इसमें चेक कर ले रही हूँ तो आलू हमारा बहुत ही अच्छे से पक गया है, गोल्डन ब्राउन दिख रहा है। तो फिर मैं इसमें बाकी सब्जियाँ ऐड कर दे रही हूँ, बारीक कटा हुआ गाजर, बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च।
और एक टमाटर मैंने बारीक काट के लिया हुआ है। यहाँ पे अगर आपको और सब्जियाँ कुछ पसंद है तो आप उसको ऐड कर सकते हैं और इसमें से अगर कोई सब्ज़ी आपको पसंद नहीं है तो आप उसे इसमें स्किप कर सकते हैं। यहाँ पे अपने मनपसंद के हिसाब से सब्ज़ी ऐड कर सकते हैं। तो इन सब चीज़ों को हाई फ्लेम पे हमें अच्छे से भूनना है। तो मैं इसमें लगा दे रही हूँ ढक्कन। ढक्कन लगा कर इसे दो मिनट और हमें भूनना है हाई फ्लेम पे। इसे पूरा नहीं पकाना है, हल्का सा सब्जियों में क्रंच रहना चाहिए। बस इन सब चीज़ों को अच्छे से मिला दें। फिर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक बड़ा चम्मच Kashmiri red chilli powder और और मैंने इसमें कोई मसाला ऐड नहीं किया है और एक चम्मच टमाटो केचप। टमाटो केचप से इसे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। इन सब चीज़ों को मिला दें। अब फिर मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ एक मसाला है मैजिक। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा इसमें। आप इसमें ज़रूर इसे ऐड करें। बस इसे भी अच्छे से मिला दें। हमें मसालों को ज़्यादा नहीं भूनना है। और फिर मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ जो हमने चावल उबाल के रखा था वो चावल। और अब इसे हल्के हाथों मिक्स कर लेना है। तो अच्छे से इसे मिक्स कर लें। अच्छे से इसे मसालों के साथ हमें कोट करना है। हमें चावल को ज़्यादा देर तक फ्राई नहीं करना है। और अगर आज का वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है उन लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। जिन्होंने अभी तक नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बस इसे अच्छे से ऐसे मिक्स कर दें। फिर मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा धनिया पत्ता और लीजिए हमारा वेज तवा पुलाव तैयार हो गया है। अब ये खाने के लिए तैयार है तो मैं यहाँ पे गैस को ऑफ़ कर ले रही हूँ और इसे मैं सर्व कर ले रही हूँ। तो सर्व करने के लिए मैं इसे निकाल ले रही हूँ एक थाली में। आप इसे गर्मा गर्म खाएँ, पापड़, सलाद, रायता के साथ खाएँ, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, बहुत ही डिलीशियस है। ये बच्चों को भी बहुत ही पसंद आएगा। तो रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव मेरे साथ शेयर करें। Thank you.